देर रात होई भारी बारिज से कई गाउं हुए जलमगन चारो तरब पानी ही पानी नमश्कार ये अप्टी लाइब में आपके साथ मैं हूँ सिम्बरनकौर फतेपुर जन्पद में शुक्रवार की रात होई बारिज से चारो तरब पानी ही पानी नजर आ रहा है पूरा इलाका पानी-पानी हो गया जिससे यमना तत्वर्ती इलाकों में लोगों के लिए बड़ी आफ़त पैदा हो गई लोगों के फसल पानी में डूबकर पूरी तरीके से जल्मगन हो गई सबसे जादा समस्या विजयपुर्शेतर के किसानों के लिए पैदा हुई है जहां लोगों के घरों में तलाबों की तरह पानी भरा हुआ है जो तस्वीरे हम आपको दिखा रहे हैं वह विजाईपूर छेतर की है जहां ग्राम पंचायत रामपूर रमसग्रा के प्रार्थमिक विद्याले में पानी तलाबों की तरह भरा हुआ है और उसी पानी से घुसकर नौनिहाल स्कूल पढ़ने जा रहे हैं वहीं दूसरी तस्वीर ग्राम पंचायत महावतपूर अजहट के पिपरहा डेरा की है जहां गाओं में भारी बारिश के चलते तबाही मची हुई है लोग अपने घरों को बचाने के लिए पानी का रास्ता इधर उधर कर रहे हैं जहां पानी इसकदर भरा हुआ है जैसे यम पूर छेतर के किसानों के लिए पैदा हो रही है जिनकी फसल पूरी तरीके से पानी में डूप कर पानी में समा गई आप देखना यह है कि क्या मौके पर कोई राजस और करमशारी पहुँच कर गरीबों की मदद करता है या नहीं यफ्टी लाइफ के लिए ठाको रनी के लिए पूल